है वहां से जैसा कि हम बता रहे थे कि आपको लगातार मारे समादा था विशाल बेरिस्टों बता थे लगातार ये गिफ्ट सिटी से जोड़ने का भी ये मेट्रो काम कर रही है और इस वक्त प्रधानमंत्रिय अवलोकुन कर रहे हैं गिफ्ट सिटी के परियोजनाओं का जिनको आज एक ग्लोबल पहचान मिल चुकी है जैसा कि आपको पता है कि गिफ्ट सिटी एक एक ऐसा सेंटर है जो एकनोमिक सेंटर है जिसको विक्सित भारत के एक बड़े मॉडल के तोर पर देखा जा सकता है जिसमें भारत के निवेश्कों को भारत के बड़ी कंपनियों क एक ग्लोबल स्टैंडर्ड दिया जाता है और वहां पर होने वाले जो गत्विधियां वह बहुत इंपॉर्टन इस लिहाथ से क्योंकि एक्सपोर्ट ओरियंटेड जो सर्विसेज हैं जो गिफ्ट सिटी से वहां पर शडील की जाती है फिर वहां से जिनका क्रियान्वन कि जाता है उसको बहुत स्पेशल स्टैस मिलता है अलक से उसके लिए नियम बनाए गया है वहां जो कंपनिया लगातार वह इंकॉर्परेट की जाती है उनको कैसे ग्लोबल एको सिस्टेम के साथ जोड़ा जा बहुत सारे जो फेसिलिटीज हैं जो जो पहले देश के बाहर से अपरेट करती थी अब उने गिफ्ट सिटी में ट्रांसफर किया गया है जो आप निफ्टी की ट्रेडिंग पहले आप सिंगापूर में करते थे अब उसका गिफ्ट सिटी में जिसको गिफ्ट निफ्टी के नाम से जाना जाता है वहां पर रिलोकेट किया इसी तरह से बु उन्होंने आकर के gift city में अपने कारेयले खोले हैं और बहुत important है अहमदाबाद से gift city के बीच में जो connectivity है उसको बहाल करना जिससे कि जो peak hours हैं उसके बीच में जो railway का इस्तेमाल करते हुए जो commuters हैं और जो खासतर पर जो gift city में काम करने वाले हैं वो flight के जरीए कहीं से भी अहम इस वक्ति का उलोकण भी कर रहे हैं ग्लोबल फिस सीटी का एक जबर्दर्स अमेल गमेशन कहा जाता है gift city को और एक futuristic metropolis के तौर पर देखा गया है जहां पर world class सो बढ़ाएं बाजूद है और एक smart city के तौर पर इसको विक्सित किया गया है और पूरा का पूरा जो ecosystem है वो important है विशाल के आप मेरे साथ बने हुआ है विशाल के आप मेरे साथ बने हुआ है यह थोड़ा सा gift city के बारे लिए बताया है और किस तरह से वहां पर जो global facilities है वो बनाई गए है और यह जो connectivity है वो कैसे और भी एक